Hello and welcome to MM Academy, मैं हूं shashank lakhera. अब Bangladesh में जो है प्रोटेस्ट शुरू हो चुके हैं, लोग सड़क पे उतर गए हैं। Bangladesh में भी जो है महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। हाल ही में Bangladesh की सरकार ने जो पेट्रोल के प्राइसेस है उनको जो है बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, मतलब ये 51% से ज़्यादा जो है इनको बढ़ा दिया गया है। मेनली अगर आप देखोगे तो अगर मान लो हमारे यहाँ 100 रुपये का पेट्रोल मिलता है तो अब वो 150 का हो चुका है Bangladesh में, ठीक है। इसके अलावा Bangladesh की करेंसी भी जो है डॉलर के सामने बिल्कुल घिसटती जा रही है, ये करीब 20% जो है नीचे आ गई है। और देखो सिंपली यहाँ पे हो क्या रहा है कि अब Bangladesh को बहुत ज़्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं, मतलब पहले तो यहाँ पे कम पैसे देने पड़ते थे, अब जो चीज़ यहाँ पे ये इम्पोर्ट करते हैं उसको जो है ये ज़्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं। इस वजह से महंगाई जो है बढ़ती जा रही है। और देखो इस वीडियो में मैं आपको इसे कॉन्सिक्वेंसेस भी बताऊंगा कि आखिरकार रीज़न क्या है, क्यों जो है Bangladesh की इकोनॉमी जो है बिल्कुल घिसटती जा रही है। और अगर आप इंडिया के नेबरिंग कंट्रीज में देखोगे तो आपको मेजर जो है प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी। पाकिस्तान बिकने की कगार पे खड़ा है, ऑलरेडी पाकिस्तान की संसद में जो है बिल यहाँ पे लाया गया। इसके अलावा श्रीलंका, श्रीलंका की जो है भारत ने बहुत ज़्यादा मदद करी, बहुत लाइन ऑफ क्रेडिट जो है हमने प्रोवाइड करी। और श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट है रानिल विक्रमसिंघे, उन्होंने जो है खुद यहाँ पे ये कहा कि अगर भारत नहीं होता तो हम जो है बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर पाते। चाइना ने तो हमें लूट ही डाला था, लेकिन इंडिया का सपोर्ट रहा तो श्रीलंका जो है कहीं ना कहीं रिवाइव होता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि श्रीलंका की स्थिति अभी उतनी भी सुधरी नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी जो है ठीक ठाक स्थिति है, कम से कम भारत जो है यहाँ पे मदद कर रहा है। वहीं अगर हम बात करें Bangladesh की, तो Bangladesh की स्थिति जो है अब खराब होने लगी है। देखो Bangladesh में भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा महंगाई जो है बढ़ती जा रही है और इसका सिंपली रीज़न एक ही है, रशिया यूक्रेन वॉर। जो देश पहले रशिया से यहाँ पे एक्सपोर्ट करते थे अब वो वॉर पे चला गया, तो वो यहाँ पे उतनी सप्लाई कर नहीं रहा। सब देश जो है गल्फ कंट्रीज से यहाँ पे ले रहा है और गल्फ कंट्री भी जो है प्रोडक्शन को यहाँ पे कट कर रहा है। और देखो पहले जो था ना, वॉर के पहले सिचुएशन ये थी कि पूरा वर्ल्ड जो है यहाँ पे डिवाइडेड था, मतलब कुछ यहाँ से रशिया से लेते थे ऑयल, कुछ जो है गल्फ कंट्री से लेते थे, लेकिन अब पूरा का पूरा बर्डन जो है वो आपको गल्फ कंट्रीज पे देखने को मिलेगा। तो गल्फ कंट्रीज भी यहाँ पे कितना प्रोड्यूस करेंगी, पूरी प्रोड्यूसिंग जो है उनके हाथ में है, तो वो अगर ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगी तब तो ठीक है, लेकिन वो प्रोडक्शन ही यहाँ पे कम कर रही है तो जो सरकार है उसको जो है यहाँ पे दाम बढ़ाने पड़ रहे हैं। और इस वजह से मेनली जो है आपको Bangladesh में पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस जो है बढ़ते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो डीजल प्लांट है, जो डीजल से यहाँ पे प्लांट चलते थे उनको भी शट डाउन कर दिया गया। Bangladesh में 13 घंटे का ब्लैकआउट है, जी हाँ, तेरह तेरह घंटे जो है लोगों को बिजली नहीं मिल रही है। इसमें इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल भी है, fuel price hike triggers protest in Bangladesh, highest such increase in country's history. तो 1917 के बाद जब से Bangladesh फॉर्मेशन हुआ है, मतलब Bangladesh यहाँ पे बना है, एक ज़माने में ये ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था 1947 के समय, लेकिन 1971 में यहाँ पे जो है प्रोटेस्ट हुए, लोगों ने जो है यहाँ पे लड़ाई लड़ी, इंडिया ने भी जो है एक वॉर लड़ा पाकिस्तान के साथ और फाइनली जो है Bangladesh को यहाँ पे आज़ादी मिल गई। अब देखो इस पे कई सारे आर्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे। श्रीलंका के बाद अब Bangladesh में पेट्रोल डीजल की बढ़ी हुई कीमतों के बाद विरोध प्रदर्शन, बड़ी मुसीबत में भारत का एक और पड़ोसी देश। तो मेनली आज के समय Bangladesh की सिचुएशन जो है बहुत ज़्यादा खराब होती जा रही है। और देखो आखिरकार इंडिया और Bangladesh के रिलेशन जो है वो काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। आज सुबह जो न्यूज़ एडिटोरियल डिस्कशन था उस पर जो है हमने एक आर्टिकल भी डिस्कस किया था कि 2047 तक इंडिया और Bangladesh की पार्टनरशिप जो है वो और गहरी यहाँ पे हो जाएगी। मतलब काफ़ी हद तक हमारे जो टाइज हैं वो बेहतर हैं हर एक सेक्टर में। आप देखो कि चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी का सेक्टर हो, इसके अलावा एनर्जी का सेक्टर हो, कई सारे जो सेक्टर्स हैं उनमें इंडिया और Bangladesh की आपको काफ़ी अच्छी जो है पार्टनरशिप देखने को मिलेगी। ना देखो डिस्कस करेंगे मैं इस वीडियो में कि एक्चुअली में Bangladesh में चल क्या रहा है और एक्सपर्ट्स यहाँ पे क्या कहते हैं कि Bangladesh में ये जो सिचुएशन है कब तक रहेगी। तो काफ़ी कुछ आपको जो है इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना है, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियो लेक्चर देख सकते हो, डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हो। ना देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ऑयल प्रोडक्शन को समझते हैं Bangladesh में कि Bangladesh के ऑयल प्रोड्यूस करता है। तो जी हाँ, देखो हर एक देश में आपको उतना ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत ऑयल प्रोडक्शन जो है बिल्कुल देखने को मिलेगा। तो Bangladesh जो है करीब 4105 बैरल जो है पर डे प्रोड्यूस करता है ऑयल के। ये 2016 का जो है यहाँ पे रिपोर्ट है, अब जो है यहाँ पे बढ़ गया होगा और नाइन्टी नाइन्थ रैंक जो है आपको वर्ल्ड में देखने को मिलेगी। अब अगर हम हर साल की एस्टिमेट की बात करें तो करीब 5.4% जो टोटल प्रोवन रिजर्व है ये हमको जो है देखने को मिलता है Bangladesh में। अब इंपोर्ट कितना करता है Bangladesh, तो देखो अगर Bangladesh में यहाँ पे 100 बैरल ऑयल जो है लगता है तो आप ये मान के चलो कि ये 21 बैरल ऑयल जो है यहाँ पे क्या करते हैं, बाहर से लाते हैं। तो Bangladesh करीब 21% जो ऑयल है वो करता है इंपोर्ट, मतलब दूसरे देशों से जो है यहाँ पे मंगाता है। और मेनली ये जो है रशिया से यहाँ पे लेते थे और भी कई देशों से यहाँ पे लेते थे, लेकिन देखो जब वॉर हुआ ना तो रशिया ने जो है प्रोडक्शन यहाँ पे कम कर दिया। अब रशिया जो है अपने फ्यूल रिजर्व को यहाँ पे बढ़ा रहा है, क्यों? क्योंकि उसका एक रीज़न भी है, वॉर एक्सेलरेट हो रहा है तो उनको भी यहाँ पे फ्यूल की ज़रूरत है, तो वो भी जो है प्रोडक्शन को यहाँ पे कट कर रहे हैं। तो दूसरे देश जो है यहाँ पे गल्फ से ऑयल खरीद रहे हैं, तो ऑलरेडी जो है प्राइस यहाँ पे बढ़ता जा रहा है। देखो, अब देखो ये बात तो हो गई Bangladesh की, लेकिन अगर हम अपने दूसरे पड़ोसी देश की बात करें मतलब पाकिस्तान की, तो उसकी उसकी स्थिति और ज़्यादा खराब है। हाल ही में एक महिला ने जो है यहाँ पे ट्वीट भी करी, उसमें यहाँ पे उन्होंने ये बताया उन्होंने क्वेश्चन पूछा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शरीफ से कि भाई हम क्या करें, हम किस तरीके से अपने बच्चों को जो है यहाँ पे फूड प्रोवाइड करें, आपके देश में महंगाई इतनी है कि हम जो है बिल्कुल यहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पा रहे। आपको मैंने आर्टिकल में बताया भी था, वीडियो में ही बताया था कि पाकिस्तान में महंगाई इतनी ज़्यादा है कि जो कार हमारे यहाँ पचपन लाख की है उसकी कीमत पाकिस्तान में एक करोड़ तीस लाख के लगभग जो है आपको देखने को मिलेगी। अब जो है प्राइस उसके और ज़्यादा बढ़ गए होंगे। तो मेनली इस तरीके का इन्फ्लेशन जो है आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगा। और देखो कहीं ना कहीं पाकिस्तान के लोग भी यहाँ पे सरकार से सवाल पूछ रहे हैं कि भैया ये सब क्या है, कब जो है हमारी स्थिति यहाँ पे सुधरेगी। देखो पाकिस्तान की ऑलरेडी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है। पाकिस्तानी कंडीशन अगर अच्छी होती ना तो कहीं ना कहीं उनको लोन भी मिल जाता, लेकिन आईएमएफ ने जो है लोन देने से यहाँ पे मना कर दिया। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान अभी भी एफएटीएफ की मतलब फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की आपको जो है ग्रे लिस्ट में देखने को मिलेगा। इसके अलावा इनका जो एक सहपाठी है, इनके साथ ही जो जहाँ पे चलता है टर्की, तुर्की को भी जो है यहाँ पे ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया। और देखो जिस तरीके की पाकिस्तान की हरकतें हैं ना, आने वाले समय में इसको जो है पक्का ब्लैक लिस्ट कर देंगे। ना वापस आते हैं हम Bangladesh की बात कर लेते हैं पहले। तो Bangladesh आज के समय बहुत मेजर क्राइसिस से गुजर रहा है। जिस तरीके के हालात हमने श्रीलंका में देखे थे वैसे ही जो है आपको हालात जो है Bangladesh में देखने को मिलेंगे। अब देखो जैसे ही यहाँ पे प्राइसेस बढ़े, और देखो ये ऐसा नहीं कि थोड़ी बहुत यहाँ पे प्राइसेस बढ़ाए गए हो, नहीं, 1971 के बाद मतलब जब से Bangladesh बना है उसके बाद अभी तक की सबसे बड़ी महंगाई जो है देखी जा रही है और 51% का इजाफा देखा गया है। अब देखो इन सबको देखते हुए लोग जो है यहाँ पे एकदम से पागल हो गए कि भाई ये क्या है, सौ रुपए का पेट्रोल मिलता था सीधे यहाँ पे डेढ़ सौ का मिलने लगा। तो वो जो है डेमोन्स्ट्रेट करने लगे, वो प्रोटेस्ट करने लगे सरकार के खिलाफ। और आज के समय बहुत ही मेजर प्रोटेस्ट जो है आपको Bangladesh की सड़कों पे देखने को मिलेंगे। और देखो जिस तरीके से Bangladesh में फ्यूल प्राइसेस जो है ना एकदम से बढ़ रहे हैं, तो प्रोटेस्ट यहाँ पे होने लगे पूरी देश भर में। और Bangladesh का मीडिया यहाँ पे ये कहता है कि भैया ये हाईएस्ट है, मतलब जब से जो है देश बना है तब से सबसे महंगा जो पेट्रोल डीजल है वो हम जो है आज परचेस कर रहे हैं। अब देखो पेट्रोल डीजल महंगा होता है तो उससे ट्रांसपोर्टेशन महंगा होता है, ट्रांसपोर्टेशन महंगा होता है तो चीज़ें हैं ना खाने पीने की, वो एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट, एक देश से दूसरे देश यहाँ पे जाती हैं, तो उसमें भी जो है काफ़ी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो भाई जिस तरीके से पेट्रोल डीजल के प्राइसेस यहाँ पे बढ़ रहे हैं तो बाकी चीज़ों की कीमतें भी जो है बिल्कुल यहाँ पे बढ़ती जा रही हैं। और देखो जैसे ही शेख हसीना की सरकार ने इस चीज़ को यहाँ पे अनाउंस किया कि हम जो है पेट्रोल पे थर्टी फोर टका जो है पर लीटर बढ़ा रहे हैं, इसके अलावा ऑक्टेन पे फोर्टी सिक्स टका पर लीटर बढ़ा रहे हैं, पेट्रोल पे करीब जो है फोर्टी फोर टका यहाँ पे बढ़ाया गया, तो बहुत सारे Bangladesh के जो मीडिया आउटलेट्स हैं वो यहाँ पे ये कहने लगे कि 51.7% जो है इन्होंने यहाँ पे फ्यूल प्राइसेस इंक्रीज कर दिए और ये काफ़ी ज़्यादा है, लोग जो है यहाँ पे कैसे सर्वाइव करेंगे। हालांकि ये बात बिल्कुल यहाँ पे सही है।
और देखो हर एक सरकार का मतलब जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है ना, जिस तरीके से हमारे यहाँ आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी को मॉनिटर करता है, तो यहाँ पे उनका टारगेट होता है प्लस माइनस दो से चार परसेंट के बीच में कि हाँ भाई इतना इन्फ्लेशन जो है यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है, चार परसेंट से ज़्यादा इन्फ्लेशन यहाँ पे नहीं होना चाहिए। लेकिन इसको भी यहाँ पे क्रॉस कर गए, मतलब Bangladesh की जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो भी यहाँ पे फेल हो चुकी है। इसकी महंगाई जो है वो उनके परसेंटेज से यहाँ पे ज़्यादा निकल गई, मतलब जितना वो यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे ज़्यादा महंगाई जो है बढ़ गई है। इस वजह से Bangladesh की स्थिति जो है आउट ऑफ कंट्रोल हमको देखने को मिल रही है। और देखो बांग्लादेशी करेंसी है टाका, और इसकी परफॉर्मेंस अगर आप डॉलर के सामने देखोगे ना तो ये भी घिसटती जा रही है। प्रेजेंटली बीस परसेंट की गिरावट देखी गई है। अब बीस परसेंट की गिरावट देखी गई तो इससे Bangladesh पे क्या असर पड़ेगा? देखो असर यहाँ पे ये पड़ेगा कि पहले Bangladesh अगर सौ रुपये देता था ना, बांग्लादेश टाका ये सौ रुपये देते थे एक डॉलर के सामने, तो अब जो है इनको एक सौ बीस, एक सौ तीस, चालीस डॉलर जो है यहाँ पे देने पड़ रहे हैं। तो अब जो है वही चीज़ के लिए इनको और ज़्यादा जो है अपनी करेंसी यहाँ पे देनी पड़ रही है, और इसकी वजह से Bangladesh के लोगों पे एक बहुत ही ज़्यादा असर जो है पड़ेगा, महंगाई जो है और बढ़ेगी। और देखो सिर्फ यहाँ पे पेट्रोल की बात नहीं है कि फ्यूल प्राइसेस यहाँ पे बढ़ रहे हैं, अगर आप कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स देखोगे ना तो जो बीबीएस है उसने यहाँ पे रिलीज किया, जो Bangladesh का यहाँ पे डिपार्टमेंट है, कि फूड इन्फ्लेशन जो है इनके यहाँ वो करीब एट पॉइंट थ्री परसेंट था जून में। अगर हम उसको प्रीवियस मंथ से कंपेयर करें तो ये था सेवन पॉइंट टू परसेंट, मतलब जो फूड प्राइसेस के रेट हैं वो भी यहाँ पे बढ़ते जा रहे हैं। और एक्सपर्ट्स यहाँ पे ये कहते हैं कि भैया जो एसेंशियल चीज़ें हैं, मतलब जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, वो कम जो है यहाँ पे नहीं होने वाली। मतलब अभी तक कोई भी ऐसे साइन नहीं दिख रहे कि आने वाले समय में जो प्राइसेस है वो यहाँ पे कम होंगे, ये प्राइसेस जो है बिल्कुल यहाँ पे बढ़ेंगे। तो पाकिस्तान में सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस की जो है बिल्कुल यहाँ पे स्थिति बन रही है। आपको आने वाले समय में ये भी सुनने को मिलेगा कि Bangladesh में और ही ज़्यादा जो है यहाँ पे प्रोटेस्ट हुए। और देखो, लेकिन मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि Bangladesh की जो इकोनॉमी है ना वो काफ़ी हद तक अच्छा परफॉर्म कर रही है। Bangladesh काफ़ी ग्रोइंग इकोनॉमी में जो है आपको देखने को मिलेगा। देखो 1947 में जब इंडिया पाकिस्तान आज़ाद हुए तो पाकिस्तान की स्थिति आप देख रहे हो, वहीं 1971 में Bangladesh आज़ाद हुआ, Bangladesh एक देश बना। उसके बाद अगर आप इसको कंपेयर करोगे ना तो आज के समय Bangladesh की इकोनॉमी बहुत अच्छी है। Bangladesh की पर कैपिटा इनकम जो है इंडिया से अच्छी आपको देखने को मिलेगी ना। अब देखो आगे देखना होगा कि यहाँ की सरकार क्या डिसीजन लेती है, लेकिन देखो अभी कुछ समय तो यहाँ पे लगेगा क्योंकि ये पूरे वर्ल्ड पे क्राइसिस चल रहा है, किसी एक देश की बात नहीं है, पूरे वर्ल्ड पे जो है आपको एक क्राइसिस जो है बिल्कुल यहाँ पे देखने को मिलेगा। और इसका सिंपली रीजन है रशिया यूक्रेन वॉर, ठीक है। तो अब देखना होगा कि आगे यहाँ पे होता क्या है, यहाँ की सरकार जो है क्या स्टेप लेती है। तो जो भी होगा उस पर एक डिटेल वीडियो मैं जरूर बना दूंगा। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।